सब यूट्यूबर्स ने आपको क्या बोला है क्या नहीं मुझे सब पता है, लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ टाइगर वर्सेस पठान के साथ क्या हुआ है। मैं आपको एक बात सिंपल सी बोल रहा हूँ। दो वीक पहले सलमान खान का आपने एक स्टेटमेंट देखा होगा टाइगर वर्सेस पठान को लेके, जस्ट बिफोर टाइगर थ्री Release से थोड़ा सा पहले उसने ये स्टेटमेंट दिया था सलमान खान सर ने। उन्होंने दिया था कि मैं रीड याद करके बोलता हूँ, हाँ जब भी आप बुलाए मैं आऊँगा टाइगर वर्सेस पठान के लिए, I am almost ready, कभी भी मैं रेडी हूँ इस फिल्म के लिए। लेकिन बाद में द बुल उनको मिली है, प्रेम की शादी करके भी फिल्म है, किक टू का भी अनाउंसमेंट हुआ है, ये आपको पता है, दबंग फोर को लेके भी वो सीरियस है। ये जब चार फिल्में उनके साथ आई और जिस तरीके से टाइगर थ्री के रिव्यूज़ आए, पाकिस्तानी पीएम वगैरह एंगल आया, सलमान खान सर को रियलाइज़ हो गया कि अपना कितना बुरा गेम हुआ है। और सलमान खान सर ने जल्दबाजी में, क्योंकि उनके चार साल से पिक्चरें पीट रही थी, दो तीन साल से अच्छी नहीं चल रही थी, उनको अंदाज़ा आ गया कि यार गलती से हमने साइन कर दी, गलती से फास्ट में ये मूवी, और उसका इम्पैक्ट हम पे ही बुरा पड़ रहा है। मतलब समहाउ उनको ये रियलाइज़ हो गया कि यशराज फिल्म्स ने कितना बेहतरीन तरीके से उनका गेम कर दिया है। अब स्टेटमेंट आता है अगले पिछले, क्योंकि अब उनके पास चार फिल्में हैं बड़ी वाली, किक टू है, दबंग फोर है, और ये कंफर्म फिल्में बोल रहा हूँ, हाँ, वो नो एंट्री टू वगैरह की बात ही नहीं कर रहा हूँ मैं, जो अभी कंफर्म आने वाली है द बुल है, आ, ये अपना दबंग फोर है, ओके, और किक टू ये कंफर्म है, आपने आपको मैंने बताया था, और प्रेम की शादी, ये चार तो फिक्स है उनकी आने वाली। तो उनके पास अब बहाना भी है कि भाई नहीं करना मुझे काम। उनको पता है टाइगर वर्सेस पठान मूवी में ये लोग कहीं ना कहीं, क्योंकि यशराज फिल्म्स के साथ जो शाहरुख खान का दोस्ताना है वो पच्चीस साल से है, सलमान खान है कौन उनके लिए, कुछ नहीं है। एक था टाइगर में शायद पहली बार काम किया था, छोटे मोटे कैमियोज किए होंगे शायद यशराज के लिए कभी सलमान ने, लेकिन पहली मूवी जो बड़ी एक था टाइगर, जब वाई आर एफ पूरा प्रॉब्लम में था, सलमान ने उनको साथ दिया, टाइगर जिंदा है में साथ दिया। बाद में आप बोलते हो कि भाई चलो पठान नहीं चलती वरना, लेकिन फिर भी सलमान ने कर लिया भाई कैमियो, और वो भी अच्छा खासा। लेकिन बट बट जब बात उन पे आई कि भाई उनका गेम हो रहा है, उनको समझ में आ गया, अब ना टाइगर फोर आएगी ना टाइगर वर्सेस पठान, तो ये पोस्टपोन ही होती रहेगी, जैसे मैदान पोस्टपोन हो रही ना। फ़र्क इतना है कि मैदान का शूटिंग कंप्लीट होके मैदान पोस्टपोन हो रही है, लेकिन ये मूवी का शूटिंग ही नहीं होगा, मैं आपको बोल रहा हूँ गारंटी। ये कुछ यूट्यूबर बोलेंगे अरे नहीं सलमान के पास डेट्स नहीं है, शाहरुख का सलमान का रिलीज डेट्स टाइमिंग मैच नहीं हो रहा है। मैं आपको रियलिटी बता देता हूँ, सलमान को पता चल गया है Aditya Chopra and company Yash Raj films का क्या गेम है उनको पता चल गया, जिससे पहले कि, और उनके पास भी बड़ी फिल्में वापस आ गई, उनको नहीं ज़रूरत है भाई कैसे वैसे टाइगर 3 बच गई है, उनको भी पता है, वो और नाम नहीं ख़राब करना चाहते भाई। उनको भी पता है अगर टाइगर वर्सेस पठान आएगी तो सीरिया के पीएम को बचाओ, या फिर पाकिस्तान का पीएम हो गया ना, अब होम मिनिस्टर को बचाओ, नहीं पड़ना भाई अपने को इस चक्कर में। ही इज़ वेरी शार्प। और मैं ये भी गारंटी बोल रहा हूँ, शाहरुख खान भी इन लोगों के साथ इतना ज़्यादा ईजीली काम नहीं करेगा, देख लेना। शाहरुख खान पठान 2 आएगी ही नहीं भाई, देख लेना, मैं गारंटी बोल रहा हूँ। Shahrukh Khan is also so clever, उसको भी पता है एक बार हो गया हो गया। टाइगर वर्सेस पठान वो भी अब स्क्रिप्ट के साथ वो भी डिसाइड हो जाएगा कि क्या है क्या नहीं, फिल्म में कौन किसको कितना रोल है, कौन कितना अच्छा रोल है। और सलमान खान शायद तभी साइन करेंगे जब उनको रियलाइज़ हो जाएगा कि भाई अपना इम्पैक्टफुल रोल हो। और शाहरुख खान का आपने देखा है, कभी भी सामने वाले का इम्पैक्टफुल रोल होता है तो वो खुद भी साइन नहीं करता है फिल्म में, आपने देखा होगा। वो विलन को थोड़ा सा अपना, या फिर विलन नहीं, लेकिन जब दो मूवीज़ की फिल्में जब शाहरुख खान एट प्रेजेंट बात करूँ अगर करते हैं तो वो कभी भी इक्वल रोल का नहीं देखते। हाँ शायद टाइगर वर्सेस पठान में देख लेंगे, लेकिन यहाँ पे इनकी स्क्रिप्ट ही मैच नहीं होगी, क्योंकि टाइगर वर्सेस पठान है, वो झगड़ा है शायद, तो एक ना एक को तो डिफीट होना पड़ेगा, तो इतने जल्दी नहीं आएगी। जो पोस्टपोन आपको ये बाकी के लोग बोल रहे हैं ना, ये हुआ वो हुआ, मैं आपको ओपनली बोल रहा हूँ, बिकॉज ऑफ सलमान खान ये पोस्टपोन होती रहेगी। इनफैक्ट मैंने ये सुना है Aditya Chopra and I think Siddharth Anand करने वाला था डायरेक्ट, उसकी तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि वो निराश है, उसने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये मूवी जिस एनर्जी के साथ अनाउंस्ड हुई थी कि 2025 के इंडिपेंडेंस नहीं, सॉरी रिपब्लिक डे को आ रही, ऐसा कुछ आया था ना एक टाइम पे, अब वो 26 में पोस्टपोन हुई है, लेकिन कब आएगी ये नहीं पता, ऐसा बोला जा रहा है। जो शूटिंग 24 के मार्च अप्रैल में शुरू हो रहा था वो 25 में शूटिंग गया है। अब एक साल डायरेक्ट पोस्टपोन हुई, इसका मतलब समझ जाओ ये मूवी प्रॉब्लमेटिक होगी वगैरह, वो छोड़ दो, वो तो भाई आईएसआई यूनिवर्स है, वो तो छोड़ ही दो। पर सलमान को पता चल चुका है कि इनका क्या एजेंडा है, वो दूर रहेगा। और सलमान खान का एक स्टाइल है, जब उसको खटक जाती है ना कोई बात, वो दूर रह जाता है ऐसे प्रोडक्शन हाउस से। I don't think YRF के साथ कभी सलमान खान काम करेंगे। अब वो वक्त देखना है मुझे कि कब होती है announcement official tiger versus Pathaan पक्का आएगी वाली, क्योंकि अब इनको तो मनाना पड़ेगा ना सलमान को। आई डोंट थिंक यार कि Salman Shahrukh will sign this movie. Even Shahrukh Khan को भी लेके मैं बोल रहा हूँ ना, हो गया पठान, बाद में अब शाहरुख खान ना जवान 2 जल्दी करेंगे ना पठान 2, देख लेना आप गारंटी। टाइगर वर्सेस पठान आने वाली थी, उसका भी कोई अब चांस नहीं। और शाहरुख खान ने भी देखा है ये पाकिस्तानी पीएम वाला एंगल, वो भी बोलेगा भाई मैं बच गया, मैं निकल लेता हूँ भाई ये वाईआरएफ से, इनको करने जो जो करना है भाई।
तुम लाओ भाई वॉर टू लाओ बस, बाकी कुछ नहीं इनके पास। वॉर थ्री लाओ इतना तो, पर वहाँ पे भी देखना है, अगर ये वहाँ पे भी पाकिस्तान के पीएम वीएम लाते या फिर कोई सीएम वगैरह लाते इस बार, तो ऋतिक भी भाग जाएगा इनसे। देखते हैं क्या होता है। I don't think tiger versus Pathaan बनेगी।